यदि आप भी YouTube के ऊपर कार्य करते हैं, Facebook या Instagram के ऊपर कार्य करना चाहते हैं, या आप कोई भी कार्य करते हैं लेकिन आपके पास एक Laptop या कंप्यूटर नहीं है, तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप जितने भी कार्य हैं अपने एक सिंपल से मोबाइल के अंदर सभी कार्य कर सकते हैं। आपको कोई Laptop या कंप्यूटर लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि Laptop या कंप्यूटर अगर आप ले भी लेते हैं लेकिन उनको हर एक जगह ले जाना या अपने साथ रखना बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है। लेकिन मोबाइल तो आसानी से हम अपने साथ में रख सकते हैं, कहीं भी चाहें तो उसको एक मोबाइल को एक Laptop या कंप्यूटर के तरीके से यूज कर सकते हैं। तो इसको आज हम समझाएंगे कि ये यूट्यूबर के लिए कैसे एक बहुत अच्छा कार्य करता है। जैसे कि आप सभी लोग अपने मोबाइल के अंदर यूट्यूब एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेते हैं और yt studio को इंस्टॉल कर लेते हैं, लेकिन yt studio के अंदर आप केवल वहाँ पे वीडियो के एनालिटिक्स को देख सकते हैं, वहाँ पे ज़्यादा चीज़ें चेंजेस नहीं कर सकते, ना ही वहाँ पे आपको वीडियो अपलोड करने का ऑप्शन मिलता है। इसी प्रकार से आप अगर yt studio के बाद अगर आप अपने मोबाइल के अंदर यूट्यूब का जो एप्लीकेशन होता है उसको इंस्टॉल करते हैं तो वहां से अगर आप वीडियो अपलोड करते हैं तो भी आप वहां पे कोई कस्टमाइजेशन नहीं कर सकते, जिस कारण से आपका वीडियो वायरल नहीं होगा। लेकिन अगर आप अपने मोबाइल को कंप्यूटर के तरीके से यूज करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्रोम ब्राउजर में जाके आपको जो है अपने यूट्यूब को ओपन करना होगा और yt studio को ओपन करना होगा। लेकिन वहाँ पे बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है कि अगर आप जैसे वहाँ पे यूट्यूब को ओपन करते हैं तो डायरेक्ट वह जो आपके मोबाइल के अंदर यूट्यूब होता है एप्लीकेशन वहाँ पे ओपन हो जाता है। अगर आप वहाँ पे yt studio को ओपन करते हैं तो जो आपका yt studio application होता है वो डायरेक्ट वहाँ पे ओपन हो जाता है। तो जिस कारण से आप अपने मोबाइल को एक जो है कंप्यूटर की तरीके से नहीं यूज कर पाते हैं। तो आज हम आपको लाइव प्रूफ के साथ में दिखाएंगे अपने मोबाइल में कि कैसे ये सभी कार्य आप आसानी से कर सकते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको हमारे हर एक नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो यहाँ पे मोबाइल के अंदर आते हैं, आप देख सकते हैं कि मेरे मोबाइल के अंदर यहाँ पे आपको यूट्यूब जो है मेरा एप्लीकेशन भी यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा। और साथ में अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देखेंगे कि मेरे जो मोबाइल के अंदर क्या है आपको yt studio का ये आपको दिखाई दे रहा है। मैंने दोनों इंस्टॉल करके रखे हैं, लेकिन अभी आपको दिखाएंगे कि जब हम क्रोम के अंदर जाते हैं तो यहाँ पे आप सिंपल से अपने मोबाइल के अंदर आपको क्रोम ओपन कर लेना है। क्रोम के ऊपर आप जब क्लिक करते हैं तो यहाँ पे क्रोम जब इस प्रकार से ओपन हो जाएगा तो यहाँ पे मैं सभी टैब को पहले क्या कर देता हूँ, क्लोज कर देता हूँ और न्यू टैब के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे आप भी फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे क्रोम तो इस प्रकार से दिखाई देगा। यहाँ पे मैं सिंपल से क्या करता हूँ, यूट्यूब टाइप करता हूँ। जैसे यूट्यूब टाइप करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आप देखते हैं कि ये यूट्यूब का जो भी दिख रहा है, अगर इस पे आप किसी के ऊपर क्लिक करते हैं, जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे कि क्या है, ये आपके मोबाइल के अंदर क्या है, यूट्यूब स्टूडियो या यूट्यूब का जो एप्लीकेशन है वहाँ पे ओपन हो चुका है, जिस कारण से आप यहाँ पे कोई कार्य नहीं कर सकते। तो मैं यहाँ से बैक पे आ जाता हूँ।
अब इसको अगर आपको अपने मोबाइल के अंदर जो है या क्रोम के अंदर एक लैपटॉप के तरीके से ओपन करना है तो सिंपल से आपको यहाँ पे क्या करना होता है, अब यहाँ पे आपको सिंपल से क्या करना है, इस यूट्यूब वाले पे टैप करना है और यहाँ पे आपको ओपन इन न्यू टैब के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ओपन इन न्यू टैब के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे एक नए टैब के अंदर ये ओपन हो चुका है। लेकिन यहाँ पे ऊपर आप जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं जो टू लिखा है इसके ऊपर आपको सिंपल से क्लिक करना है। यहाँ पे जो नया टैब ओपन हुआ इसके ऊपर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि, कि ये जो है आपके मोबाइल के अंदर अब क्या है, इसमें ओपन हो गया है क्रोम के अंदर ही यूट्यूब, जो कि अभी पहले आपका ओपन नहीं हो रहा था। तो ये आपका तरीका होता है, जब भी आपको ओपन करना उसके ऊपर टैप करना है। मैं एक बार पुनः आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे बैक पे जाते हैं, जैसे ये यूट्यूब है, इसके ऊपर आपको फिंगर थोड़ा समय के लिए रखना है, फिर आएगा यहाँ पे ओपन इन न्यू टैब, और इसके बाद यहाँ पे एक और भी ऑप्शन आता है ग्रुप बनाने का। इस पे भी अगर क्लिक करेंगे open in new tab in a group, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक ग्रुप बन चुका होगा। ऊपर अब उसके ऊपर टू के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रुप पे जब क्लिक करेंगे, यहाँ पे जो दूसरा ऑप्शन है इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से भी आपका इस प्रकार से ओपन हो चुका है। तो ये जो है आपके मोबाइल में क्या है, अब आपका जो है क्रोम के तरीके से अर्थात लैपटॉप के तरीके से ओपन हुआ, लेकिन अभी यहाँ पे पूरा लैपटॉप के तरीके से नहीं दिख रहा है। इसके लिए आपको क्या करना होता है, यहाँ पे थ्री डॉट पे जाना होता है। यहाँ पे मैंने डेस्कटॉप साइट वो सेट करके रखा, अगर आप डेस्कटॉप को नहीं ऑन रखेंगे तो थोड़ा सा बड़ा इस प्रकार से दिखाई देगा। तो आपको सिंपल से क्या करना है, यहाँ पे जाना है, थ्री डॉट पे क्लिक करके डेस्कटॉप साइट को ऑन कर लेना है। तो इस प्रकार से क्या है, आप देख सकते हैं कि आपके मोबाइल के अंदर जो है एक लैपटॉप के तरीके से ओपन हो चुका है। अभी अब हम यहाँ पे आपको दिखाते हैं कि कैसे आप इसको जो है यूट्यूब स्टूडियो भी यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या है, सिंपल से अपने लोगों के ऊपर क्लिक करना होता है। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा यूट्यूब स्टूडियो, यहाँ पे आप देखेंगे ये यूट्यूब स्टूडियो यहाँ पे है। मैं जूम करके भी दिखा देता हूँ। जब इसके ऊपर आप सिंपल से अगर ऐसे ही क्लिक कर देते हैं तो जैसे इस टाइप से क्लिक करेंगे, देखेंगे आपके मोबाइल के अंदर जो आपका यूट्यूब स्टूडियो एप्लीकेशन होता है वहाँ पे ओपन हो चुका है। तो इस कारण से आप यहाँ पे कोई कस्टमाइजेशन नहीं कर सकते। लेकिन अभी हम क्या करते हैं, आपको सिंपल से बैक पे जाते हैं, यहाँ पे इसके ऊपर थोड़ा सा टैप करना है। यहाँ पे ओपन न्यू टैब ग्रुप का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये देखो ग्रुप जो अभी हमने बनाया था यहाँ पे ग्रुप पे आ चुके हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखो थर्ड नंबर पे मिल रहा ऑप्शन, इसके ऊपर जब क्लिक करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं आपका यू, यू, जो यू, yt studio है वो इस क्रोम ब्राउजर में ही ओपन हो गया। तो ये तरीका होता है किसी भी चीज को अपने अगर इसी में क्रोम में ओपन करना है, अगर वो डायरेक्ट किसी एप्लीकेशन में ओपन होता है तो आपको वहां पे टैप करके ओपन न्यू टैब कर लेना है, उसके बाद वहां से ओपन करना है, जिससे आपका वो एप्लीकेशन के अंदर ओपन नहीं होगा। ये प्रॉब्लम बहुत सारे क्रिएटर के पास आती है क्योंकि वो जैसे क्लिक करते हैं वो एक दूसरी जगह पहुंच जाते हैं, जिस कारण से वो कस्टमाइज ही नहीं कर पाते। इसके बाद ये यहाँ पे ओपन हो जाता है।
अब यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, जैसे कि मेरा ये चैनल एक यहाँ पे है, यहाँ पे आप चाहें तो वीडियो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको क्या है वीडियो का ऑप्शन मिल जाएगा। जितने भी वीडियो यहाँ से आपको कस्टमाइज करना है उस वीडियो के ऊपर सिंपल से क्लिक करना है, वीडियो आ जाएगा। वीडियो के अंदर आप यहाँ पे देखो अच्छे से क्या है टाइटल लिख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स लिख सकते हैं। यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे शो मोर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाता है टैग लगाने का ऑप्शन। यहाँ पे देखो टैग लगा सकते हैं। ये सभी कार्य यहाँ पे कर सकते हैं, जो कि आप ये कार्य मोबाइल के अंदर करते हैं और वही कार्य आप लैपटॉप के अंदर भी कर सकते थे, लेकिन मैंने देखा है आपको कैसे ये सभी कार्य मोबाइल में कर सकते हैं। ये सेम कार्य आप लैपटॉप में जब करेंगे तो यही चीज़ें दिखाई देती हैं। इसको मैं चाहूँ तो आपको लैपटॉप में भी दिखा सकता हूँ। इसके लिए मैं सिंपल से क्या करता हूँ, अपने लैपटॉप में आते हैं और यहाँ पे yt studio ko open करना चाहते हैं, पहले मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे यूट्यूब ओपन कर लेता हूँ। यूट्यूब पे जब क्लिक करेंगे देखेंगे यूट्यूब ओपन हो चुका है। और यहाँ पे अगर आप बिना लोगों पे वही सेम प्रोसेस में दिखाना क्लिक करेंगे तो वाई टी या यूट्यूब पे जब क्लिक करेंगे यूट्यूब स्टूडियो पे, तो अभी आप देखेंगे क्या है यहाँ पे यूट्यूब स्टूडियो ओपन हो जाएगा। सेम प्रोसेस वही करना है। फिर यहाँ पे आप कंटेंट पे जाएंगे। अब यहाँ पे आप कोई भी वीडियो सेलेक्ट करेंगे, जैसे मैंने इस वीडियो को यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद सेम प्रोसेस वही देखो, यहाँ पे पहले क्या है टाइटल मिल रहा आपको, फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, फिर यहाँ पे आप देखेंगे नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे टैग वगैरह देखने को मिल जाएंगे। ये देखो, तो इस प्रकार से आपने देखा कि सेम प्रोसेस जो आप लैपटॉप से करते हैं वही आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं, इसलिए आपको कोई लैपटॉप या कंप्यूटर लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो बहुत आसान तरीका है, इस प्रकार से आप अपने मोबाइल को यूज कर सकते हैं एक कंप्यूटर या लैपटॉप के तरीके से। अगले वीडियो में मिलेंगे कुछ नई जानकारी के साथ में, जब तक के लिए धन्यवाद।